एक पशुपती व्रत होता है यदि कोई विशेश समस्या हो जो आप नहीं बता सकते किसी को बहुत तकलीफ चल रही हो बहुत कश्ट हो रहा हो बहुत जादा दुखी हो तो पाँच सुम्बार पशुपती व्रत कर लो कितने सुम्बार? पाँच पशुपती व्रत करने का नियम अच्छे से समझ जीएगा पाँच सुम्बार करना है कोई से भी सुम्बार से चालू कर सकते हो केसे करना है? सुभा के समय पर भगवान संकर का अभीशेक पूजन करने मंदिर में चले जाओ पूजन अर्चना अराम से करकर आओ शाम के समय वही थाली लाकर घर में रख लो सुभे के समय फलहार कर लो या मीठे का भोजन कर लो अर्थात मीठे का भोजन मतलब फलारी भोजन जो भी मीठे का है वो करे शाम के समय घर से छे दिये लगा कर लेकर जाएं घी के कितने दिये छे साथ में कुछ मीठा बना कर लेकर ले संकर जी के मंदर में जाकर मीठे के तीन हिस्से कर ले दो हिस्से मंदर में रख दें एक हिस्सा अपने साथ लेकर आना मंदर से जो छे दिये लेकर गए हो पाँच दिये भगवान संकर के सामने लगा दो पशुपती नात के नाम से अपनी कामना करता एक दिया बापिस रखके ठाली में लिया जब घर में प्रवेश करें घर के अंदर प्रवेश करते समय राइट भाग में प्रवेश करेंगे उसका सीधा हाद प्रवेश करते समय र इसको करते हैं पशुपती ब्रत, मात्र पांच ब्रत कर लो, अगर कोई समस्या है, तकलीप है, बहुत कष्ट है, तब, कोई दिक्कात आ गई है, कोई बिमारी आ गई है, बहुत कष्ट जादा हो रहा है, कोई करजा बढ़ गया है, कोई देन लेन रे गया है, कोई परिशान क कर रहा है तो पशुपती ब्रत आप कर सकते ये ब्रत आपको जीवन में पांच ब्रत करोगे और काम सफल हो जाए इसको कहते पशुपती ब्रत